यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है, 220 वा दिन, क्या पैसा एक आशिश है या एक श्राप? Lawrence चर्च के धन के भंडारी थे, वह एक डीकन भी थे, उनके चारों और एक महान पुनर जागरन शुरू हुआ, ऐसा कहा जाता था कि समस्त रोम मसीही बन रहा था. इसके परिणाम स्वरूप वर्ष 250 AD में समराट वेलरियन के अंतरगत सताव शुरू हो गया, जिन मसीहियों के पास जायदा थी, उन्होंने चर्च के सभी धन और खजाने को शहर के गरीबों में बाट दिया. वेलरियन ने आदेश दिया कि सभी बिशप, याजक और डीकन को बंदी बनाया जाए और मार दिया जाए. उन्होंने लॉरेंस के सामने प्रस्ताव रखा कि उन्हें छोड़ दिया जाएगा यदि वह दिखाएंगे कि चर्च के सभी घजाने कहां पर रखे गए थे. लॉरेंस ने तीन दिन मांगे ताकि इसे एक स्थान में इखटा कर लें. उन्होंने अंधों, गरीब, अपंगों, बिमार, बुढ़े, विध्वा और अनाथों को इखटा किया. जब वेलरियन आये, लॉरेंस ने दर्वाजा खोल दिया और कहा ये चर्च के खजाने हैं. अगस्त, AD 258 में लॉरेंस की मृत्य हो गई. यहां तक ही उन्होंने उनके हत्यारे के साथ मजा किया. आप मुझे पलट सकते हैं. इस तरह से मैं भुन चुका हूँ. उनके साहस ने इतना प्रभाव बनाया कि रोम में पुनरजीवन केवल बढ़ा. बहुत से लोग मसीही ब अगस्त, AD 259 में पुष्टक में धन और गरीबी के विशय में एक उलेखनीय संतोलित समझ है. दोनों ही ना तो पूरी तरह से अच्छे, या पूरी तरह से बुरे देखे जाते हैं. उन्हें जीवन की व्यापक बुनावट के रूप में समझा जाता है और उन्हें उत्साहित किया गया है कि जो हमारे पास है उसका इस्तिमाल बुद्धिमानी से करें. घर और धन पुर्खाओं के भाग से परंतु बुद्धिमान पतनी यहवा ही से मिलती है. घर और धन के विशय में कुछ भी गलत नहीं है. लेकिन जीवन में इससे भी महतवपूर्ण चीजें हैं. सही जीवन साथी को पाना बहुत सारा पैसा होने से अधिक महतवपूर्ण है. जो पैसे की खोज में या किसी दूसरे लक्ष के लिए अत्यधिक कठिन परिश्रम करते हैं, उनके लिए यहाद रखना महतवपूर्ण है कि परमेश्वर स्वर्वभामिक है. मनिश्च के मन मे बहुत सी कलपनाए होती हैं, परन्तु जो युक्ति यहुआ करते हैं, वही स्थिर रहती है. सबत विश्राम करना और छुट्टी लेना एक चिन्ह है कि हम परमेश्वर की सर्वभामिकता पर भरोसा करते हैं. धन जीवन में सबसे महतोपून चीज नहीं है, ना ही गरीबी सबसे बत्तर चीज है. जो हमारे साथ हो सकता है, मनिश्य कृपा करने के अनुसार चाहने योगी होता है, और निर्धन जन जूट बोलने वाले से उत्तम है. हमें धन से कहीं अधिक प्रेम की आवशकता है, चर आई हुई होती है, आलस से भारी नींद आ जाती है, और जो प्राणी धिलाई से काम करता, वह भूका ही रहता है. एक व्यक्ती की गरीबी का कारण चाहे जो हो, हमें गरीबों के प्रती दयालू होना चाहिए, जो कंगाल पर अनुगरह करते हैं, वह यहुआ को उध्धार और वह अपने इस काम का प्रतिफल पाएगा. यह एक असाधारन और अद्भुद वाइदा है, परमेश्वर एक व्यक्ती का उध्धार नहीं रखते हैं, जब कभी आप एक गरीब के लिए कुछ दया दिखाने वाला काम करते हैं, तब आप परमेश्वर को उध्धार देत हैं और वह अब्याज के साथ वापस देते हैं. अक्सर हम उन लोगों के जीवन में अद्भुद आशिश को देखते हैं, जो गरीब, बेघर और कैदियों के साथ सेवकाई करते हुए अपना समय बिताते हैं. परमेश्वर, मैं अपने धन और मेरे भविश्य के साथ आप पर भरोसा करता हूँ. मेरे सहायता कीजिए कि सभी के प्रती, उधारता का एक जीवन जीओं, विशेश रूप से गरीबों के प्रती. नयानियम, पहला कुरंथियों, चार का एक से एककिस, प्रेरितों की गरीवी. बाहरी और से लोगधनी, सम्मानित और मजबूत थे, लेकिन कुरंथ में चर्च एक परिशानी में था. पॉलूस बताते हैं कि वे अखड, घमंडी और इर्शालू थे, वे वे बिचार करते और एक दूसरे के विरोध में न्यायले में जाते थे. पॉलूस इन में से कुछ मामलों से निवटना शुरू करते हैं. पॉलूस एक प्रेरित हैं, वह उनके जीवन में अमीर और अखड़पन को देखते हैं. वे अपनी भौतिक संपती पर अभिमान करते हैं. पॉलूस अतिसंग शेप में समझाते हैं कि क्यों किसी के पास गमं क्यों करता है कि मानों नहीं पाया. तुम तो त्रप्त हो चुके, तुम धनी हो चुके, तुमने हमारे बिना राज किया. परंतु भला होता कि तुम राज करते कि हम भी तुम्हारे साथ राज करते. वह उनकी भौतिक संपती और प्रेरितों की गरीबी में अंतर्श्पष् पॉलूस एक अत्यधिक प्रभावी मसीही थे उनकी सेवकाई सबसे सफल सेवकाई थी किन्तु इससे बहुतिक समरद्धी प्राप्त नहीं हुई इसके विप्रीत वह बहुतिक रूप से गरीब थे उनके पास परियाप्त भोजन नहीं था उनके पास अच्छे कपड़े नहीं थे वह बेघर थे उनकी गरीबी आलस की वज़े से नहीं थी हम अपने हातों से कठिन परिश्रम करते हैं लेकिन आज बहुत से गरीबों की तरह उनकी निंदा की जाती थी उनके प्रती दयालू बरताव नहीं किया गया लोग हमें बुरा कहते हैं, हम आशीश देते हैं, वे सताते हैं, हम सहते हैं, वे बदनाम करते हैं, हम विनिती करते हैं, हम आज तक जगत का कूड़ा और सब वस्तूओं की खुर्चन के समान ठहरते हैं पॉलूस बड़े प्रेम से लिखते हैं, उन्हें लजजित करने के लिए नहीं लेकिन उन्हें चिताने के लिए, वह उन्हें उस तरह से देखते हैं, जैसे एक पिता अपने बच्चों को देखता है। पॉलूस का पिता के जैसा हृदय था जैसा कि पिता का हृदय कोमल, दयालू, देखभाल करने वाला, सिखाने वाला, सुरक्षित रखने वाला और कभी लोगों पर हार नहीं मानता था एक पास्टर का ऐसा ही व्यवहार होना चाहिए सभी मानवी ये माता-पिता सिध नहीं है लेकिन आपके सिद्ध स्वर्गी पिता आपसे प्रेम करते और आपकी देख भाल करते हैं और अपने स्वर्गी नमुने के आधार पर दूसरों के लिए एक माता पिता बनने का प्रयास कर सकते हैं परमेश्वर आपका धनिवाद क्योंकि इश्व से मैंने इतना कुछ ग्रहन किया है जो यह विश्व नहीं दे सकता है होने दीजिये कि मैं मसीह के लिए एक मूर्ख बनने के लिए तयार रहूं मेरी सहायता कीजिये कि पॉलूस के उधारन पर चलों पुरान नियम पहला इतिहास 26 का 20 से 27 के 34 तक राजाओं का धन जब पॉलूस ने लिखा तुम तो तरप्त हो चुके तुम धनी हो चुके तुमने हमारे बिना राज किया पहला कुरंथियों 4 का 8 शायद से उनके दिमाग में दाउद राजा की तरह राजा थे दाउद धनी थे उनके पास महान खजाना था पहला इतिहास 26 का 22 उनके पास राजसी भंधार था उनके पास दाख की बारी दाख मदू था तेल और गुलर के वरक्ष तेल के भंधार गाए बैल उट और गदहे भेड बकरियां आदी धन सांसारिक नहीं है उधारन के लिए परमेश्वर की आराधना सामानी रूप से भवन में होती है भवन में पैसा लगता है चर्च के धन संबंदी पहलू को चलाना एक महतुपूर्ण भूमिका है फिर लेवियों में से परमेश्वर के भवन और पवित्र की हुई दोनों के भंडारों का अधिकारी नियुक्त हुआ शबूएल खजानों का मुख्य अधिकारी था अकसर पुराने नियम में भौतिक संपती को परमेश्वर की आशिश के एक चिन्ह के रूप में देखा गया आज भी यह सच है कि भक्तिमय चरित्र कठिन परिश्रम, नियम में देखा यह पूर्ण चित्र नहीं है। कि हमारी सिक्षा में और हमारी जीवनशैली में सही संतुलन बनाएं। होने दीजिए कि हम कभी भी उन लोगों पर दोश ना लगाएं जिन्हें आपने भौतिक सम्रदी से आशिशित किया है। हम उदार बने और मुक्त रूप से दान दें और भूके और प्यासे रहने के लिए तैयार रहें। चितडों और भेगर होकर भी यदि आवशकता पड़े ताकि आपकी सेवा कर सकें। नीती वचन 19-13 पत्नी के जगड़े रगड़े सदा टपकने के समान है। मेरे परिवार के द्वारा की गई गलती को बताने से पहले मैं इस वचन के बारे में सोचती हूँ। मैं नई चाती कि मुझ पर टपकने वाली बूंत जैसा आरोप लगाया जाए। आज का वचन जो कंगाल पर अनुग्रह करता है वो यहोवा को उदार देता है और वो अपने इस काम का प्रतिफल पाएगा। नीती वचन 19-17